हमारी आज की कहानी है मेरे जैसी। एक सप्ताह बाद ईद आने वाली थी। आज इतवार का दिन था, इसलिए अम्मी अब्बू घर की साफ सफाई में लगे हुए थे। बाकी दिन तो अम्मी अब्बू को दफ्तर से फुर्सत ही नहीं मिलती थी। साफ सफाई में थोड़ी बहुत मदद zoya भी कर रही थी, या यूं कहें कि काम को और बढ़ा रही थी। किताबों की अलमारी साफ करते वक्त अब्बू ने सभी किताबें मेज़ पर रखीं। वह एक एक किताब को साफ करके अलमारी में रखने लगे। zoya, जो कि बहुत देर से किताबों को उलट-पुलट कर रही थी, उसने अब्बू से पूछा, अब्बू, पढ़ लिख कर क्या होता है? बेटा, पढ़ लिख कर कलेक्टर, doctor, teacher और भी बहुत कुछ बन सकते हैं। तुम क्या बनोगी? अब्बू ने एक और किताब अलमारी में रखते हुए कहा। डॉक्टर बनेगी, चारपाई पर लेटे लेटे दादाजी ने कहा। नहीं नहीं, टीचर बनेगी हमारी zoya, ताकि अपने घर को भी वक्त दे पाए, कुर्सी पर बैठी दादी ने कहा। पर अब्बू मैं तो। zoya अपनी बात पूरी कर पाती उससे पहले ही अब्बू ने कहा, तुम तो पढ़ लिख कर engineer बनना और मेरा अधूरा ख्वाब पूरा करना। पर अब्बू मैं तो। मैं तो क्या मेरी बच्ची, तुम तो सबसे पहले अच्छा इंसान बनना, अम्मी ने उसकी बात काटते हुए कहा। हम्म, पर मैं क्या बनना चाहती हूँ, कोई मुझसे भी तो पूछ लीजिए, zoya ने चिल्लाते हुए कहा। हाँ बताओ, तुम क्या बनना चाहती हो? सभी ने एक आवाज में पूछा। मैं तो मेरे जैसी ही बनना चाहती हूँ। zoya की यह बात सुनकर सभी एक दूसरे की तरफ हैरानी से देखने लगे। ये थी हमारी आज की कहानी। तो बच्चों, तुम क्या बनना चाहते हो?